दोस्तों, बच्चे हो या बड़े, पाव भाजी खाना किसे पसंद नहीं है। और आज जो मैं बनाने जा रहा हूँ, जी हाँ, ये रेसिपी है पाव भाजी की। दोस्तों, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और मसालेदार स्ट्रीट स्टाइल पाव भाजी किसे खाना पसंद नहीं है। तो चलिए आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और आसान तरीके से झटपट बनने वाली पाव भाजी। दोस्तों, एंड तक बने रहिए मेरे इस वीडियो में। चलिए बनाते हैं गर्मा गर्म pav bhaji. Hello my dear food lovers, स्वागत है मेरे चैनल Meal with Madhav पे। पाव भाजी बनाने के लिए मैंने कुछ सब्जियों को कट करके क्लीन कर लिया है। दोस्तों, इसमें मैंने दो आलू लिए हैं जिसे मैंने इस तरह रफली कट कर लिया है। एक गाजर को मैंने इस तरह रफली कट किया है, एक टमाटर है जिसे मैंने कट किया है, और ये शिमला मिर्च और ये बीटरूट। बीटरूट से कलर अच्छा आता है और आलू से बाइंडिंग अच्छा आता है। और दोस्तों, साथ ही मैंने लिया है ये हरे मटर, ये फ्रोजन ग्रीन पीस है, और साथ में ये लौकी है। दोस्तों, ये मैंने थोड़ा सा एक कप के आसपास काटा है, बीज से मैंने बीज उसके निकाल दिए हैं। और दोस्तों, मैंने दो प्याज को इस तरह रफली कट किया है और ये है बारीक कटे हुए शिमला मिर्च, दो हरी मिर्च को मैंने बारीक कट कर लिया है और एक लाल मिर्च को मैंने बारीक कट कर लिया है। और ये है दो टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो सबसे पहले हम एक प्रेशर कुकर लेंगे। मैं इसमें ऑयल डाल रहा हूँ, ये हाफ टेबल स्पून के आसपास मैंने ऑयल डाला है। अब दोस्तों, इसमें मैं डालूंगा जीरा एक टीस्पून, और बाद में जो भी सब्जियां मैंने कट करके रखा था उसे एक एक करके इसमें हम डाल देंगे। बारीक कटे हुए लाल मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट और ये प्याज, इन्हें भी मैं इस समय ही अभी कुकर में डाल रहा हूँ। और साथ ही हाफ टी स्पून मैं इसमें नमक और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल रहा हूँ। अब दोस्तों, इसमें मैं पानी डाल रहा हूँ लगभग दो ग्लास के आसपास, और उसके बाद इसे मैं बंद करके कम से कम तीन विसिल आने तक गैस पर इसे पका लूँगा।
जब तक सब्जी हमारा कुक होगा, चलिए हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। मैं एक कढ़ाई चढ़ा रहा हूँ और हाफ टेबल स्पून इसमें मैं डाल रहा हूँ ऑयल। आप कोई भी खाने वाला तेल डाल सकते हैं। साथ ही मैंने बटर एक टीस्पून डाला है दोस्तों। इससे बटर जलेगा नहीं, इसलिए मैंने पहले थोड़ा सा ऑयल डाला था। अब इसमें हरी मिर्च डालकर इसे थोड़ा सा सॉल्ट कर लेंगे और उसके बाद जो ये कैप्सिकम और मैंने कुछ बारीक प्याज कट करके रखे वो भी इसमें डाल देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए हल्का स्टर फ्राई करेंगे। दोस्तों नमक मैं इसमें हाफ टी स्पून और डाल लेता हूँ, क्योंकि नमक मैंने सब्जियों में भी डाला है जब वो प्रेशर कुकर में कुक हो रहा है, इसलिए मैंने टोटल एक टीस्पून के आसपास नमक लिया है। आप देख सकते हैं दोस्तों प्याज और कैप्सिकम हमारा भुन गया है ऑलमोस्ट और ये हल्का ट्रांसलूसेंट हो गया है। तो मैं इसमें एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल रहा हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी के पत्ते अपने हाथों पर रगड़ कर डालेंगे। इससे स्वाद भी बहुत अच्छा आता है दोस्तों। चलिए इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ दोस्तों पाव भाजी मसाला। ये टोटल मैं दो टीस्पून इसमें डाल रहा हूँ। आप किसी भी अच्छे कंपनी का पाव भाजी मसाला ले सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला था दोस्तों, इससे मसाले हमारे जलेंगे नहीं। और ये देखिए बहुत अच्छे से ये पक रहा है। अब मैं दो नींबू का रस इसमें डालूंगा। तो देखिए मैंने नींबू कट कर लिया है और इस तरह स्क्वीज कर रहा हूँ। लेमन जूस से टेस्ट बहुत अच्छा आता है पाव भाजी में दोस्तों। ये देखिए इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट हल्के आंच पर पका लेंगे। इधर हमारे तीन विसिल लग चुके थे और प्रेशर कुकर भी हमारा ठंडा हो चुका है। तो ये देखिए दोस्तों सब्जी जो थे वो अच्छे से कुक हो गए हैं और ये गल भी गए हैं। तो चलिए अब हम इसे पानी और सब्जियों को सेपरेट कर लेते हैं। तो मैं एक बाउल लूँगा और स्ट्रेनर पर इन सब्जियों को छान लूँगा। ये देखिए दोस्तों नीचे पानी हमारा अलग हो गया, सब्जी हमारा अलग हो गया। अब सेम प्रेशर कुकर में हम वापस सब्जियों को डाल देंगे। अब दोस्तों हम लेंगे एक पटेटो मैशर और ये जो भी सब्जियां हैं उसे अच्छे से पहले हम प्रेशर कुकर के अंदर मैश कर लेंगे। जब अच्छे से मैश हो जाए तो इसे हम अलग करके रख लेंगे। इधर दोस्तों हमारी सब्जियां अच्छे से भून चुकी है। ये देखिए बहुत अच्छे से इसमें ऑयल भी रिलीज हो गया है। तो जो हमने सब्जियां मैश किया था वो इसमें मिक्स कर देंगे।
आप दोस्तों सब्जियों को कढ़ाई के अंदर भी मैश कर सकते हैं। तो ये देखिए जो थोड़े मोड़े रह गए हैं मैं कढ़ाई के अंदर भी इसे मैशर से मैश कर लिया हूँ। अब अगर आप दोस्तों स्ट्रीट स्टाइल अच्छा कलरफुल चाहते हैं तो इसमें मैं थोड़ा सा डाल रहा हूँ फूड कलर। वैसे तो मैंने बीट रूट डाला था, बीट रूट से भी कलर बहुत अच्छा आ जाता है, लेकिन मैं थोड़ा इसको स्ट्रीट स्टाइल लुक देने के लिए थोड़ा सा फूड कलर डाला हूँ। सब्जियों को स्ट्रेन करने के बाद जो पानी बचा था वो भी इसमें मिक्स कर दिया हूँ। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है हमारे भाजी का। बस अब इसे एक बार और मिक्स कर ले और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पाँच से छः मिनट पका ले। ये देखिए दोस्तों, पाँच से छः मिनट बॉयल होने के बाद सब्जी की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ये पहले से अच्छा थिक हो चुका है। बस अब इसमें फ्रेश कोरिएंडर लीव्स डालेंगे और ये देखिए दोस्तों, हमारी गर्मा गर्म पाव के साथ खाने वाली भाजी बन करके बिल्कुल रेडी है। तो बस अब इसे हम हटा लेते हैं और हम एक तवा चढ़ाएंगे क्योंकि हम इसे पाव के साथ बनाना है। तो चलिए पाव मैं आपको अच्छे से गर्म करके दिखाता हूँ। तवा हमारा गर्म हो चुका है तो मैंने इसमें बहुत थोड़ा सा तेल डाला है, आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। अब दोस्तों उसके ऊपर थोड़ा सा बटर डालेंगे। अब दोस्तों स्ट्रीट में क्या करते हैं, जिस तवा पर भाजी हमारा रेडी करते हैं सेम तवा पर पाव भी रेडी करते हैं। तो बस ये देखिए, मैं बस थोड़ा सा भाजी डाल रहा हूँ, आप चाहे तो पाव भाजी मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। अब ये दोस्तों मैंने ये नादी वाले पाव लिए हैं, इसे मैं बीच से इस तरह कट कर लूँगा। ये देखिए दोस्तों, तो मैं अब इसे तवे पर इस तरह सेक लूँगा और जो भी तवे पे मसाला था वो पाव के बीच में इस तरह लग जाएगा। और ये देखिए पाव बहुत अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुका है। तो बस अब इसे उलट पुलट कर दोनों साइड से हल्का सेक लेंगे। ये देखिए दोस्तों, एकदम गर्मा गर्म पाव भी हमारा रेडी हो चुका है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। चलिए दोस्तों एक और बार मैं पाव सेक लेता हूँ। फिर से सेम प्रोसेस करेंगे, ऑयल डालेंगे, उसके ऊपर हम बटर डालेंगे। अब थोड़ा सा हम इस पे भाजी डालेंगे और उसके बाद हम पाव को बीच से कट कर लेंगे और वापस तवा पर इसे हम सेक लेंगे। दोस्तों मैं आपको याद दिला दूं, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें और डेली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मेरे वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
दोस्तों, आपको अगर रेसिपी अच्छी लग रही है तो आप कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें, क्योंकि आपका कमेंट पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों, पाव तो हम सेक रहे हैं। ये देखिए, अगर आप थोड़ा ऊपर से भी अच्छा से क्रिस्पी चाहते हैं तो ये देखिए मैंने थोड़ा और बटर ऊपर से डाला है और इसे उलट पुलट कर इस तरह सेक लिया है। इससे पाव में सॉफ्टनेस भी आ जाता है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो पाव मैंने सेक लिए हैं और भाजी भी मैंने रेडी कर लिया है। तो चलिए अब हम करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो बस एक प्लेट लेंगे, उसमें गर्मा गर्म भाजी हम सर्व करेंगे। आप चाहे तो भाजी को थोड़ा सा बटर डालकर इसे ऊपर से गार्निश कर सकते हैं, थोड़ा सा फ्रेश धनिया के पत्ते। अब दोस्तों बस अब कटे हुए बारीक प्याज इसमें डालेंगे और ये ऊपर से नींबू डाल देंगे। अब जो हमने पाव सेक करके रखा था वो पाव हम प्लेट में सजा देंगे। ये देखिए दोस्तों, गर्मा गर्म पाव भाजी बनकर बिल्कुल रेडी है। तो आप कब बना रहे हैं ये रेसिपी घर पर? आप ज़रूर बनाएं और अपना रेसिपी बनाने का एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। और हाँ, टेस्ट भी ज़रूर बताएं इस तरह से बनाने पर आपको कैसा लगा। तो दोस्तों, मिलता हूँ मैं किसी और रेसिपी के साथ मेरे चैनल Meal with Madhav पे। तब तक के लिए बाय बाय। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर मुंबई स्ट्रीट स्टाइल वड़ा पाव का भी देख सकते हैं, जो मैंने आई बटन पे लगाया है, तो आप उसे भी ज़रूर देखें।